नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में आज सुबह सुबह एक बड़े हादसे में छह लोगों की मौत हो गई है और तमाम लोग एक ऑटो रिक्शा पर सवार होकर के बेगूसराय जा रहे थे और उसी दौरान एक कार के साथ हुई आमने सामने की टक्कर में छह के छह लोग घटनास्थल पर मौत के शिकार हो गए हैं। दरअसल आपको बताया कि जो पूरी घटना हुई है यह patna और बेगूसराय दोनों को जोड़ने वाले राजेंद्र पुल के ठीक बाद बीहट के पास हुई है। दरअसल patna जिले के हथीदह रेलवे स्टेशन पर कुछ लोग उतर करके एक ऑटो रिक्शा में सवार होकर के और बेगूसराय की ओर जा रहे थे और इसी दौरान बताया जा रहा है कि एफसीआई थाना क्षेत्र अंतर्गत रतन चौक के पास अचानक से एक सामने से तेज रफ्तार कार आ रही थी और इस ओर से यानी कि हथीदह की तरफ से जो ऑटो रिक्शा जा रहे थे उस दोनों में कार और ऑटो रिक्शा में आमने सामने की भिड़ंत हुई। स्थिति हुई कि जो ऑटो पर सवार पांच लोग थे वो पांच लोगों ने वहीं पे बारी बारी से दम तोड़ दिया। वहीं इसके अतिरिक्त जो तीन से अन्य चार लोग थे उन सबको घायल अवस्था में अलग अलग अस्पतालों में दाखिल कराया गया है। इसमें यह भी बताया गया है जो कार के ड्राइवर थे वो कार के ड्राइवर भी गंभीर रूप से घायल थे। इसके अतिरिक्त बाद में जो तमाम घायल थे उनमें से भी एक लोगों की मौत की खबर हुई है। यानी कि इस घटना में जो कि घटना patna के हथीदह रेलवे स्टेशन के पास से जो तमाम लोग ऑटो पे सवार होकर के बेगूसराय की ओर जा रहे थे उनका कार में एक्सीडेंट होने के कारण आमने सामने की इस भिड़ंत में छह लोगों की मौत की खबर है, जबकि तीन से चार लोग ऐसे हैं जिन सबको घायल अवस्था में अलग अलग अस्पतालों में दाखिल कराया गया है। तो दरअसल ये घटना हुई है, ये घटना मंगलवार सुबह सुबह ही हुई है। मंगलवार सुबह बताया जा रहा है कि बड़ी संख्या में लोग हथीदह रेलवे स्टेशन पर उतरते हैं और वहां से उतर करके अलग अलग ऑटो या फिर अन्य प्रकार के साधनों में सवार होकर के बेगूसराय की ओर जाते हैं। तो ऐसे ही क्रम में हथीदह रेलवे स्टेशन पर यात्रियों का एक जत्था उतरा था और वह एक ऑटो में सवार होकर के बेगूसराय की ओर जा रहा था। तो जैसे ही बेगूसराय जाने के लिए ऑटो पहले राजेंद्र सेतु को यानी कि गंगा नदी पे बने हुए राजेंद्र सेतु को पार कर करके बेगूसराय की सीमा में प्रवेश करता है, वैसे ही सिमरिया के बाद जब एफसीआई थाना शुरू होता है तो वहीं पे अचानक से रतन चौक के पास सामने से आ रही यानी कि बेगूसराय से patna की ओर आ रही एक कार जो कि तेज रफ्तार में बताई जा रही है, उसमें और ऑटो में दोनों में अनियंत्रित होकर के एक दूसरे से जोरदार टक्कर हो गई। स्थिति रही कि टक्कर होने के बाद जो तमाम लोग सवार थे वो सब बारी बारी से बुरी तरीके से उस दुर्घटना में लहूलुहान हो गए। और उसके बाद जो स्थानीय लोग हैं, जो प्रत्यक्षदर्शी हैं, उनका कहना है कि एक्सीडेंट इतना गंभीर था कि उसमें जो ऑटो है, ऑटो के बुरी तरीके से परखच्चे उड़ गए और ऑटो में सवार जो लोग थे वो उनकी लाशें वहीं जहां तहां बिखर गई। और स्थिति हुई कि लोगों ने वहीं पर पहले पांच लाशें देखी, इसके अतिरिक्त वहां पे जो अन्य लोग थे वो तमाम लोग बुरी तरीके से लहूलुहान थे। तो आनन फानन में तमाम लोगों को वहां से उठा करके और स्थानीय पुलिस तथा प्रशासन के साथ साथ जो स्थानीय लोग थे उन सब की मदद से उन्हें आसपास के अस्पतालों में दाखिल कराया गया, उपचार कराया जा रहा है। साथ ही बाद में कुछ लोगों को अन्य अस्पतालों में भी रेफर किया गया है जहां उनके आगे के उपचार की प्रक्रिया चलेगी। तो इन सबके बीच ऑटो और कार की इस टक्कर में कुल जमा छह लोगों की मौत की खबर अभी तक आ रही है। प्रशासन का कहना है कि जो लोग जिस हादसे का शिकार हुए हैं उन हताहतों की पहचान की जा रही है, वो कहाँ से आ रहे थे, कहाँ जा रहे थे, ये तमाम लोग किन किन जगहों से आए थे और किन किन गांवों में बेगूसराय की ओर जा रहे थे, इन तमाम चीज़ों की जानकारी इकट्ठा की जा रही है। और साथ ही साथ जो दुर्घटना हुई है, यानी कि ऑटो और कार में जो ये, ये भीषण दुर्घटना हुई है, टक्कर हुई है, इसके पीछे की वजह क्या रही है, इसमें आखिर गलती किसकी थी, क्या ऑटो सब जो थे वह ऑटो गलत दिशा में जा रहा था या फिर ऑटो और कार में कुछ इस प्रकार की अनियंत्रित हुई और असंतुलन इस प्रकार से बिगड़ा कि दोनों एक दूसरे से टकरा गए। इन तमाम चीज़ों को लेकर के पुलिस प्रशासन की ओर से तमाम प्रकार की जानकारियां जुटाई जा रही है। लेकिन bihar के लिए एक सुबह सुबह का एक बड़ा हादसा, एक दुखदाई खबर bihar के बेगूसराय से निकल करके सामने आ रही है, जहां patna जिले के हथीदह में हथीदह रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से उतर करके कुछ यात्री ऑटो में सवार होकर के बेगूसराय की ओर जा रहे थे और वे सब एक हादसे का बुरी तरीके से शिकार हुए हैं और bihar में सुबह सुबह इस बड़े सड़क हादसे में छह लोगों की मौत हो।